दोस्तों, आज मार्केट में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। मॉर्निंग में गैप ओपनिंग के बाद मार्केट ने गैप को फील किया, मींस कि आपको टॉप पे सेलिंग का मौका दिया, बट गैप फिल होने के बाद प्रॉपर स्मॉल टाइम फ्रेम पे इसने बाइंग पैटर्न भी इनिशिएट किया और वहां से गजब का अपसाइड मूव देखने को मिला। तो पहले इसने सेलिंग का मौका दिया और बाद में बाइंग का। तो आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी आज इंट्राडे में आपको किस तरीके से ट्रेड लेना था और नेक्स्ट वीक कैसा रह सकता है, मीन्स कि नेक्स्ट वीक क्या मार्केट आज जो बुलिश ट्रेंड रहा इसको कंटिन्यू रख, रख सकता है या फिर रिवर्सल दिखा सकता है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो काफी डिटेल में होने वाला है और चैनल पे न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में। तो निफ्टी का ये देख सकते हैं फोर एच का चार्ट है और दोनों का दोनों कैंडल बुलिश फॉर्म हुआ है। इसको देख के लग रहा है कि मॉर्निंग से ही मार्केट क्या था, पॉजिटिव था। आप देख सकते हैं क्या बुलिश कैंडल है, बट आपको ले चलूंगी थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे दिखाना चाहूंगी। देखिए और फाइव मिनट में पहले आप आइए, यहाँ पे देखिए गैप अप के बाद क्या हुआ दोस्तों, यहाँ देखिए गैप अप ओपन हुआ और यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिखाया। देखो तो यहाँ भी एक बाइंग थी, फाइव मिनट पे भी आप बाई कर सकते थे, इस कैंडल का लो ऐसे लगा करके आप बाई कर सकते थे। और बाई में दोस्तों इसने लगभग सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया, ठीक है। उसके बाद ये रिवर्स हुआ है। इसके बाद आपको दिखाते हैं यहाँ पे देखिए फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे देखिएगा जैसे ही इसने क्या किया, इस लो को ब्रेक किया तो यहाँ से कंफर्मेशन आ गई थी ये इस गैप को फील कर सकता है, ठीक है। गैप को फील किया और जो सपोर्ट था 24,200 इसको इसने ब्रेक नहीं किया। 24,300 इंपॉर्टेंट लेवल था इंट्राडे के लिए, जब गैप अप हुआ था उस टाइम में। जैसे 24,300 ब्रेक किया तो वहां से लगा था 24,200 टच करने आएगा, एग्जैक्टली ये आया भी, तो यहाँ पे आपको 100 पॉइंट इसने दे दिया सेलिंग में, ठीक है। और आफ्टर that आप देखेंगे तो अगेन इसने क्या किया, फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे नियर this support एक पैटर्न फॉर्म किया था। आपको दिखा देते हैं दोस्तों फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे देखिएगा, ये देखिए इसने क्या किया, हैमर फॉर्म किया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके बाद ही गजब का अपसाइड मूव दिखाया। पहले तो ये 24,300 गया और उसके बाद देखेंगे तो फिर 24,500 को भी इसने टच किया। और मैंने प्रीवियस वीडियो में क्लियरली कहा था 24,300 काफी इंपॉर्टेंट लेवल है, ये ब्रेक हुआ तो फिर यहाँ से मार्केट और भी अच्छा अपसाइड मूव दिखा सकता है। एग्जैक्टली वही हुआ। तो प्रॉपर पहले इसने क्या किया, आपको सेलिंग का मौका दिया, फिर दोस्तों बाइंग का मौका दिया। तो आज का जो दिन था ना वो ऑप्शन बायर के लिए पिक्चर परफेक्ट था, क्योंकि बहुत ही अच्छा मूवमेंट हुआ। और आप लोगों को एक बात बोलना चाहूंगी, ये सारा अपडेट आपको मिल गया था कहाँ पे, telegram channel पे, ठीक है। आप देख सकते हैं nivesh academy ऑफिशियल नाम से public telegram channel है, यहाँ पे आपको मार्केट के एक एक मूवमेंट का अपडेट मिल जाता है। ओके, देख सकते हैं आज हमने विप्रो था, एसबीआई कार्ड, फिर डिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, निफ्टी आवरली बाद में वो भेजा था, इसके बाद दोस्तों यहाँ देखो निफ्टी 15 मिनट पे सपोर्ट, यहाँ देख सकते हैं जैसे हमने ये मैसेज किया था और 5 मिनट पे उसी टाइम में इसने क्या किया, पैटर्न फॉर्म किया था। देखिए इस सपोर्ट की बात कर रहे हैं, ये वाली सपोर्ट, ठीक है, देख सकते हैं 24,200, और सपोर्ट से यहीं से ये बाउंस बैक लिया और इसने इस हाई को ब्रेक किया और फिर 25,500 को भी क्रॉस किया। तो सारा अपडेट आपको ना यहीं पे मिल जाता है। जैसे ही ये 24,300 को ब्रेक किया, आप देख सकते हैं अगेन मैंने आपको अपडेट कर दिया था यहाँ पे निफ्टी आवरली में क्या है रेजिस्टेंस आप देख सकते हैं, और इससे भी दोस्तों यहाँ से भी एक अच्छा मूव इसने दिखाया, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या होता है, लाइव मार्केट का अपडेट आपको मिलते रहता है, चाहे वो स्टॉक का हो या फिर निफ्टी बैंक निफ्टी का हो, आपको मिल जाता है। तो आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। एक दोस्तों आज स्टॉक जो मैंने बताया था मॉर्निंग में, आप उसको चेक कर सकते हैं। स्टॉक का नाम है, यहाँ पे बताना चाहूंगी, रिलायंस तो था ही दोस्तों, एक स्टॉक था विप्रो, विप्रो ट्रायंगल आप देख सकते हैं। विप्रो ने आज लगभग 517.50 के आसपास का हाई लगाया है, ठीक है। तो रीजन क्या था, ट्रायंगल का ब्रेकआउट, तो आपको सारा अपडेट मिल जाता है। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट डे के लिए, नेक्स्ट डे मार्केट किस तरीके का मूव दिखा सकता है, स्पेशली निफ्टी। तो देखिए यदि निफ्टी क्या करता है ना, आज का हाई ब्रेक करता है, हाई की बात करेंगे तो दोस्तों हाई है 24,563 का, चौबीस हजार पाँच सौ तिरसठ रुपए का। अब देखिए 24,200 से कहाँ गया, 24,563, मीन्स कि यहाँ से साढ़े तीन सौ पॉइंट ऊपर गया ये। अब क्या चाहिए आपको, ऊपर यदि छूट भी जाता ना मॉर्निंग में सेल साइड, तो बाई साइड में बहुत अच्छा आपको मिल गया, ठीक है। तो देखो मेरा एक ही कहना है आप लोगों से, जहां पे आपको पिक्चर परफेक्ट ट्रेड मिले आपके सेटअप के अकॉर्डिंग, वहीं पे आप ट्रेड बनाइए, ठीक है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट सपोर्ट पे आया बाय कर लेते हैं, नहीं, वहां पे छोटे टाइम फ्रेम पे ना एक रिवर्सल का डेफिनेटली आप वेट करो, डायरेक्ट ट्रेड लेंगे तो आप फंस जाएंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे यदि 24,563 का हाई ब्रेक करता है तो क्या होगा, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। मींस कि यहाँ से निफ्टी अगेन दोस्तों 24,800 तक का हाई दिखा सकता है। अब देखिए एक तो ये गैप फिल करेगा ही करेगा। अब आप देखो ये जो गैप है ये तो फिल करेगा ही, इसके अलावा ये 24,000, ध्यान सुनिएगा, 800 से 24,900 तक का हाई दिखा सकता है। बहुत बड़ा हमने यहाँ पे आपको टारगेट दे दिया डायरेक्टली। वाई? Because यहाँ पे क्या है, रेजिस्टेंस का breakout, according to resistance breakout हो सकता है एक बार रिटेस्ट करने में भी यहाँ पे आई, कहाँ पे 24,400 के आसपास में ये आ सकता है, 400 450 एक बार रिटेस्ट करने आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, या फिर डायरेक्ट यहाँ से ऊपर जा सकता है। तो यदि इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो फिर स्लोली क्या होगा, निफ्टी यहाँ से 24,800 से 24,900 जा सकता है। इस बीच में हो सकता है थोड़ा थोड़ा वो डिप भी ले, इंट्राडे में 5 मिनट पे 15 मिनट में थोड़ा सा करेक्ट भी हो, तो इंट्राडे में जो स्कैल्पर है जो छोटा छोटा प्रॉफिट लेना चाहते हो तो वो सेल साइड में भी ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। बट हमेशा याद रखिएगा अगेंस्ट the trend जब आप जाते हैं तो वहां पे छोटा छोटा पॉइंट आपको कैप्चर करना होता है, ओके।
तो हाई ब्रेक हुआ और सस्टेन किया, कंटिन्यू ओवर 24,500, तो 24,800 से चौबीस नौ, अ, ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड जा सकता है, ठीक है। बियरिश कब होगा, ये दोस्तों यदि इसके नीचे आता है तो ओके, फिलहाल ये क्या है, बुलिश ट्रेंड में, ठीक है, और हाई ब्रेक हुआ तो और भी कंफर्मेशन मिल जाएगी। अब यहाँ पे बात करना चाहूंगी बैंक निफ्टी के बारे में। अब देखिए बैंक निफ्टी ने भी आज क्या किया, यहाँ पे देखेंगे तो क्या लग रहा है, बिल्कुल एक बुलिश कैंडल फॉर्म हुआ, मीन्स कि आज एक अपसाइड मूव देखने को मिला। बट मैं आपको दिखाना चाहूंगी दोस्तों, गजब मॉर्निंग में इसने क्या किया था, आप देखेंगे तो फाइव मिनट पे एक रिवर्सल दिखाया था। यहाँ पे आ, आते हैं फाइव मिनट पे, यहाँ देखिएगा इवनिंग स्टार क्या है, यहाँ पे इवनिंग स्टार सेंसेक्स में भी, सेंसेक्स में भी इवनिंग स्टार फॉर्म था और गजब का उसने भी क्या किया, गैप फिल किया, लगभग गैप फिल कर दिया, तो वहां से फिर अगेन रिवर्सल दिखाया। वैसे ही बैंक निफ्टी ने भी क्या किया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया फाइव मिनट पे, बट अगले ही फाइव मिनट में इसने सेलिंग पैटर्न फॉर्म कर दिया और वहीं से गिरावट हो गई। अब एक बात ध्यान दीजिएगा जो मुझे फॉलो करते हैं, देखिए रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे आप यहाँ पे इस कैंडल का लो एसएल लगा के बाय कर सकते थे, लेकिन जैसे ही आप राइट करो, बट जैसे सेलिंग फॉर्म किया ना, तुरंत बाय से निकल जाओ और सेल में बैठ जाइए, नहीं तो यहीं पे आप रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे फंस जाएंगे बाय करके, ठीक है, आप यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे, तो ऐसे नहीं करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सेलिंग फॉर्म हुआ, नीचे आया, आप देखेंगे तो इसने प्रॉपर गैप को फिल किया और उसके बाद फिर रिवर्सल भी दिखाया। आते हैं यहाँ दोस्तों, देखिए यहाँ देखिए एग्जैक्टली कहाँ पे आया, twenty four sorry forty nine thousand eight hundred, देख सकते हैं ये क्या था, सपोर्ट है fifty thousand forty nine eight hundred, सारा लेवल याद हो गया, ठीक है। ये क्या था, सपोर्ट, सपोर्ट पे इसने रिवर्सल फॉर्म किया। इसी रिवर्सल की तो बात करते हैं कि छोटे टाइम फ्रेम पे नियर सपोर्ट यदि कोई पैटर्न फॉर्म करता है तो ही आपको बाय करना है, ठीक है, या सेलिंग में भी है तो, तो ही आपको सेल करना है, ओके। तो इसने क्या किया, यहाँ पे बाइंग फॉर्म किया और आफ्टर that देखेंगे ये जो बाइंग इनिशिएट हुआ था फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर और जैसे इसके ऊपर सस्टेन किया डायरेक्टली यहाँ से बहुत अच्छा अपसाइड दिखाया। आप देखेंगे तो लगभग इसने जो हाई लगाया है फिफ्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास का, ठीक है। इस, इसका हाई देखेंगे तो fifty thousand five ninety eight और इसका हाई है दोस्तों fifty thousand six hundred two का, मीन्स कि आठ सौ पॉइंट आप देख सकते हैं सपोर्ट से आठ सौ पॉइंट, और यहां भी आपने एंट्री बनाया होता तो यहां से भी छह सौ पॉइंट। अब बताइए वन वे मूव, ठीक है। तो बैंक निफ्टी बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया। अब दोस्तों बात करेंगे डायरेक्टली नेक्स्ट वीक के लिए, नेक्स्ट वीक बैंक निफ्टी में क्या कुछ हो सकता है, तो यहाँ पे बात करेंगे डेली टाइम फ्रेम पे।
चलिए देखिए डेली पे थोड़ा सा आते हैं, एच फोर पे देखते हैं क्या कुछ पैटर्न बना है। तो देखिए MACD भी क्रॉस है और अभी भी ये कहाँ पे है, नियर रेजिस्टेंस, ये इसने ब्रेकआउट नहीं दिखाया है, ठीक है, इसने ब्रेकआउट नहीं दिखाया है। तो फिफ्टी थाउजेंड ध्यान दीजिएगा, मतलब सेवन हंड्रेड, ये क्या है, सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड बोल सकते हैं आप, ये इंपॉर्टेंट लेवल है अपसाइड में। यदि ये फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करता है तो फर्दर बैंक निफ्टी भी रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखा सकता है। ये जो एक लेवल था इसका दोस्तों, रेंज था थाउजेंड पॉइंट का, ये क्या होगा, ये यहाँ पे ब्रेक होगा और यहां से ये कहाँ जाएगा, कहाँ जा सकता है, तो डायरेक्टली fifty one thousand five hundred, directly पहले जाएगा इक्यावन हजार, उसके बाद फिफ्टी वन फाइव हंड्रेड। ओके, तो इसको क्या करना होगा, फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करना होगा। तो यदि फ्लैट ओपन होता है और ओपन होने के बाद यहाँ पे बुलिश कैंडल के साथ में ये ब्रेक करता है और सस्टेन करता है वह एबव fifty thousand seven hundred, then यहाँ पे अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है, ठीक है। और छोटे टाइम फ्रेम पे कोई सेलिंग पैटर्न बनाता है फाइव मिनट पे, फिफ्टीन मिनट पे, तो वहाँ पे आप सेल कर सकते हैं, या फिर जब नीचे मिलेगा सपोर्ट के पास में तो आप बाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट ओवरऑल की बात करेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड ये क्या हो गया, इंपॉर्टेंट लेवल अपसाइड मूवमेंट के लिए। ओके दोस्तों, आगे कुछ स्टॉक के बारे में बात करेंगे, बट यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगी, देखिए मार्केट में यदि आपको रहना है, ओके, आप दो मंथ पहले आए या तीन मंथ पहले आए, जब भी आए हैं, तो एक चीज मैं बोल दूं, यहाँ पे बिना सीखे काम नहीं चलेगा, ठीक है। देखिए जो भी ट्रेडर आते हैं ना, उनका लाइफ होता है ओनली कितने मंथ का देख लीजिए, उनका दोस्तों सिर्फ नाइन्टी डेज का होता है। कितना, नाइन्टी डेज का ही होता है ऑन एन एवरेज, ठीक है। मीन्स कि थ्री मंथ का होता है, तीन से तीन से छः मंथ रहते हैं, पैसे सारे लॉस करके चले जाते हैं, तो ऐसे में काम नहीं चलेगा। ओके, यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि सीखने की, जो आप लोग सीखना नहीं चाहते हैं। आप देखो ना, जो भी हम ट्रेड बनाते, मतलब जो भी ट्रेड बताते हैं आप लोगों को, या जो भी चार्ट यहाँ पे एनालिसिस करके देते हैं, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे कुछ भी तो नहीं है, सिर्फ कैंडल स्टिक। क्या आपको दिख रहा है हर एक चार्ट में, कोई किसी भी चार्ट को आप उठा लो ना, वहां पे क्या रहता है, candle stick, retracement, support resistance और एक इंडिकेटर, बस चार चीज का कॉम्बिनेशन रहता हो गया। अब इसी को डेप्थ में सीखना है, डिफरेंट टाइम फ्रेम पे कैसे ये काम करता है, टाइम फ्रेम को कंबाइन करके आपको लगाना है ट्रेड के अंदर। तो ये सीखने में आपको तीन से छह मंथ लगेगा, आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो तीन से छह मंथ लगेगा। तो पहले आप टाइम दीजिए ना सीखने के लिए, लेकिन नहीं, आप लोग डायरेक्ट चाहते हैं कि पैसे कमाना, इसलिए आप लोगों को नुकसान होता है। तो मैं बोलना चाहूंगी पहले आप लोग सीखिए, ठीक है, पहले सीखिए, तीन से छह मंथ पैसेंस रखिए और डेफिनेटली आप पैसे कमाएंगे आफ्टर लर्निंग। ओके, तो आपको जहाँ सीखना है, मेरे यहाँ सीखना है तो मेरे यहाँ भी सीख सकते हैं। मेरे यहाँ दोस्तों ऑनलाइन लाइव क्लास चलता है, ठीक है, इवनिंग में मंडे टू फ्राइडे मेरी क्लास होती है। कोई भी डाउट रहता है, क्वेरी, तो आप क्लास में ही पूछ सकते हैं और इसके अलावा आपको लाइफ टाइम सपोर्ट भी दिया जाता है।
या फिर कहीं भी सीखना है तो आप किसी के यहाँ जाइए, ऑफलाइन क्लास लीजिए, सीखिए, बट अच्छे से सीख करके ही आप ट्रेड कीजिए। तो यहाँ पे आप ट्रेड भी कर सकते हैं या प्रोफेशनली भी इस मार्केट में आ सकते हैं, मीन्स कि कहीं जॉब कर सकते हैं, खुद का आ, कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं stock market से रिलेटेड। ओके, चलिए अब यहाँ पे बात करना चाहूंगी कुछ स्टॉक के बारे में। सबसे पहले दोस्तों बात करूंगी यहाँ पे बजाज फाइनेंस। देखिए आज क्या हुआ, बजाज फाइनेंस का चार्ट ना मैं सेंड कर रही थी आप लोगों को, ठीक है, public telegram channel पे। बट हुआ क्या ना कि जैसे मैंने चार्ट यहाँ पे सेंड करने की कोशिश की ना, यहाँ पे बस ये तो थोड़ा ऊपर भाग गया था, यहाँ पे यहाँ पे तो मैंने सेंड नहीं किया क्योंकि आपका एसएल बड़ा हो जाता है। जब तक उसका आ, मतलब फोटो क्लिक किए, सारा चीज यहाँ पे राइट डाउन करके, तब तक ऊपर भाग गया था, इसलिए मैंने सेंड नहीं किया। प्राइवेट चैनल पे मैसेज कर दिए थे बट यहाँ पे हमने नहीं किया था, ठीक है। और देख सकते हैं बहुत अच्छा इसने मूवमेंट दिखाया। ओके, नेक्स्ट डे भी दोस्तों ये दिखा सकता है because four H time frame पे इसने यहाँ पे अगेन एक बाइंग पैटर्न फॉर्म किया है, इसको आप हैमर कंसीडर कर सकते हैं। ओके, तो यदि नेक्स्ट डे इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है, हाई की बात करेंगे तो 6598 ये हाई ब्रेक करता है तो फर्दर यहां से ये आपको डायरेक्टली कहां जा सकता है, 6700 तक, ठीक है, 67 से 6750 तक का हाई दिखा सकता है। एसएल की बात करेंगे तो इस कैंडल का लो क्या होगा, ये होगा स्टॉप लॉस। ओके दोस्तों, एक और स्टॉक है रिलायंस। रिलायंस में आज भी मूवमेंट देखने को मिला, हमने आज ये चार्ट आपको अपडेट कर दिया था। ओके, और देखेंगे तो यहाँ पे रिट्रेसमेंट के बाद इसने बहुत अच्छा लगभग थर्टी फोर्टी पॉइंट का मूव दिखाया था। ओके, बट अभी भी इसमें मूवमेंट बचा हुआ आप देख सकते हैं। रिट्रेस कहाँ पे ये रेजिस्टेंस के पास में है, तो रेजिस्टेंस ब्रेकआउट भी दिखा सकता है। यहाँ से ये 3030 से 3050 तक का हाई दिखा सकता है। रीजन क्या है, तो यहाँ पे बुलिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न है और इसके अलावा रेजिस्टेंस ब्रेकआउट भी हो सकता है। तो यदि रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होता है 2960 के ऊपर सस्टेन करता है तो वहां डायरेक्टली ये 3030 से 3050 मीन्स की 100 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा सकता है करंट लेवल से। ओके, इसके अलावा दोस्तों अगेन बोलना चाहूंगी आ, कुछ और भी स्टॉक है जो बॉटम में है, लाइक जैसे मैंने विप्रो के बारे में पहले भी कहा था और अभी भी आईटी के आपका बाय ऑन डिप में ही है, सिंपल सी बात है। या फिर एसबीआई कार्ड की बात करेंगे, आज भी मैंने उसका फोटो क्लिक करके सेंड किया था तो वो भी अभी भी क्या है, बाय ऑन डिप में है। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे स्टॉक में बाइंग पैटर्न फॉर्म है तो आप उसको फाइंड करके चार्ट पे बाई कर सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आप लोगों को बताया। आपको ट्रेड करना होगा खुद का एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज की वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।